हलो माई डियो फ्रेंड कैसे हैं आप लोग डिसीज अखलेश वैलकम टू अचीव याद अनिश्टाफबल दोस्तों हिस्ट्री के इस वीडियो में आज हम डिस्टर्स करने वाले हैं लैंड रेविनियर सिस्टम के बारे में तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से रिक्वेश्ट है कि जिन लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया है वह चैनल को सबस्क्राइब जरूर कर ले और पेल आयकन को प्सकर theCUBE कर ले है अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आ तो दोस् क्या होता था अक्सर हम exam में देखते हैं कि जो कि हंदी में लिखी आता है कि रयत्वारी मालवारी जमीदारी यह सब प्रधाय होती थी जो इवेनियर इंश इस्टम को अगनाइज करते था तो यह लिए में होता क्या था इसके बारे हम डिसर्ट करेंगे तो देखें दोस्तों अगर मैं बिटे सुरूप के पहले की बात करूँ तो लैंड इवेनियू सिस्टम में क्या होता था कि टैक्सेस जो आते थे वो राजाओं और महराजाय जो होते थे वो प्राचीन समय में उनके ज किसान वगरा जो उनको रख करके वो लिए मजदोर लोग होते थे उनको रख करके वो PE刁टिवेट करवाता था खेतीर रेटन में जो पैसे हिक ट्ठे होते थे वो उनको एज़े tax के farm में जो है उनको revenue मिलता था तो इस तरीके से ये एक order चला आता था कि पहले जो उसका main owner होता था वो और राजा माराजा होते थे वो क्या करते थे उसको जागीर में डिवाई करते थे वो उनको ठाइन के रुप में राजा माराजा के पास चला जाता था लेकिन जब इंडिया सिश्टम आया तो बेख इंडिया में क्या होता था दोस्तों कि इसमें तीन मेजर सिश्टम में रिवेथ को डिवाईड कर दिया गया था तो आम यह कह सकते हैं कि three major system of land revenue correction exist in India वो क्या थे वो थे जमीन नितारी, रियतवारी और महालवारी देखें जमीनदारी system क्या होता था इसको मैंने आप एक pyramid बना रखा है आप इसको समझिए देखें सबसे जो top पे होता था एक डम वो British government होती थी British government के नीचे जो part आता थे वो लोग होते थे जमीनदार्स और जमीनदार्स के नीचे जो आते थे वो लोग किशान मजदूर होते थे जो लोग खेतों में काम करते थे उनके तब होता क्या था यह system सबसे पहले मैं बता दूँ आपको कि यह system introduced कब हुआ था देखे जो कार्नवालिस थे उन्हों 1793 में एक प्रमानें सेटर्ण एक्ट पास किया था उसके according दोर जमीनदारी सिस्टम आई थी सबसे पहले मैं अगरे कि हिस्टोर का बैग्रांड की बात करूँ इसमें मैं आपको बता दूँ कि यह एक अस्थाई बंदोबस्त ब्यरस्था लागो किये गई थी 1793 में और यह ब्यरस्था क्या थी कि यह बंगार, बिहार, उरिसा, उर्टर, पदेश का जो वारारसी छेतर है और कुछ करनाटक के छेतर में भी जो है कि यह ब्यरस्था लागो किये गई थी तो इस तरीके चोने भूर स्वामी जो जमीन का मेन मालिक होता था उसके रूप में जिसको भे मानता प्रार्थ होती थी को हम रहे, वह अपने छेतरों में जो भूर अजस यसको हम जंडिया कमपणी को मिलता था इसमें सब्सेदार यह उपर कोई भी सरकाय निहंत्रण नहीं होता था इससे क्या होता है कि जिसे पट्टा जारी किये जाते हैं तो समय एक सब जारी करना बहुत साथ टैक्सेस के ऊपर आपको कोई कर अगरा नहीं देना इस तरीके का होता है तो इसके फोसरुट क्या हुआ है एक एक्ट आया था 1859 में जिको हम रेंट एक्ट के नाम से जानते थे एक सुद्धान रखेएगा दोस्तों रेंट एक्ट कब आया था 1859 में रेंट अधिनियम आया था तो इसको जो पारित हुआ था तो इसमें तीन दसक पहले कुछ जिलों में और बंगाल बिहार सीमा के जो पूछे थे उसमें मुसल्मान किसानों ने अपने परंप्रागत अधिकारों के रच्छा के लिए हिंसा का सहरा ले लिया था क्योंकि वहां पर उनके साथ बहुत अन्या हो रहा था इस सिस्टम से और इस सिस्टम से लोग बहुत परसान हो गए थे अच्छा इससे आपको जमिदारी से सिस्टम से लेटेट एक चीज़ और मैं बता दूँ कि जो लाग कानवालिस के समय पर भूराजों से ब्योस्था इन्हें 22 मार्च आफ 1793 को यह परमानेंट सेटलमेंट जिसका हम अस्थाई बंदवस्थ बोलते हैं उसके रुप में स्थापित हुआ था और इस ब्योस्था को बिहार में लागू करने कान जमिदारों के लिए जमीन पर मलब जो वनसानुगत जो होती थी परंप्राय चलि जमीनों को ही दूसरे लोग ले लेते थे जो इस्ट इंडिया कंपनी के लोग होती थे वो खुद हड़प लेते थे और जो मल्दू जिनका जो खुद मालिक होते थे वो लोग को मतलब एक बटा 11 पार्ट मिलता था जो भी जमीदारों के इससे में चला जाता था और जस उन्हों जब आये थी तो उन्होंने इसका मेजर जो इरिया जो इंट्रेक्शन का था ये रहेतवारी सिस्टम का ये था हमारा मद्रास बांबे पार्ट आफ कुछ आसम के पार्ट थे और उसमें कोड़क प्रोविंसे सब बिटिश इंडिया के कुछ पार्ट होते थे तो य किसानों को अपनी जमीन का मालिक माना जैता था जो सीधे सरकार को कर देते थे और कर का नेधारन धोमी का जैसे अगरंने सरक्षन कर लिया तो सरण करने के बाद उनको लगता था अक्याहा इस जह मैन सही उप जाओ है यह जमीन अच्छा है यहां हमें तैक्स जाएं मिल सकता है इस बेर तक सरकार रहीतों को पत्टे पदान करती थी और वो किसानों को जो भुमिहीन होते थे वो ताकि वो अपनी कुछ जिनके पास खेती वगरा नहीं होती थी वो लोग वहाँ पे कुछ काम अगरा मजदूरी वगरा करके अपनी आजीव का कमा सके इसलिए पाकि तुम्हें मेहनत के रूप में जो भी चीज़ें मिलेगा वह हम आपको दे देंगे इससे उनका भी काम चाहर जाता था जहां पे भी जमीन सुखी होती थी वहाँ पे 50% इरिगेशन होता था जहां पे सिचाई के लिए जमीन अच्छी होती थी वहाँ पे 60% मिलता था इसके बाद दोस्तों आता है महालवारी सिस्टम जो था यह 1823 में इंट्रोडिश किया गया था और यह कद विलियम वेंटिंग के टाइम पर हुआ था और इसका जो में जो इंट्रोडिश हुआ था यह कौन से जोन में हुआ था इसको आप ध्यान रखेगा जो सेंटर प्र इंट्रोडिश इंडिया के दोरा यह इंट्रोडिश किया गया था यह जो में रीजन थे यह लोग थे यह नाथिस्ट वेस्ट फंटियर आगरा पंजाब इतीची तो अब आप देखिए इसमें जब यह विलियम बेंटिंग आये थे अठा से तैंटिस में जब महलवारी सि एक एक से अधिक गाउं को ले लेते थे और उसके बाद जो भी उसका मालिक होता था वो अपने हिसाब से जो था जो किसान होते थे किसान ही उसका फिर मालिक हो जाता था यानि ओनर से फ्राइट वर वेस्टेड विद दा पीजन और विलेज जो होते थे वो टेक्स के लिए collection के लिए putit रेकर responsible होते थी जो गाओ में कमीटी बना दिए जाती थी जो खिसान का खेड़ थे वो अपना किसान अपने खेड़ते काम करें बाकि उससे जो हमें कर मीलेगा वो गाओ में कमीटी बना देते थे इन रेज, वो लोग उनEND से collect कर लेते थे तो यह total system था हमारा जो कि यह land revenue जो था इससे related था तो देखे इसमें main चीज़ आपको क्या याद करनी है कि तीन तरीके का system था हमारा land revenue का after यह आपका कर सकते हैं बिटिश रूल के पहले जो था वो तो राजा महराजां को जगिर्दार कर था जो जैसक मैंने आपको बताया लेकिन उसके बाद जो बिटिश रूल आ गया उसमें तीन तरीके से इसको पार दिया गया था जमीदारी रयतवारी और महालवारी तो आप इसमें difference कैसे करेंगे द जैसके बाद अगर खेती अगर अच्छी होती थी तो वहाँ अगर इरिगेशन अच्छा हो रहा था तो 60% दिया जाता था तो उसका revenue rate और अगर 50% तर मिलता था जब वहाँ की land जो होती थी वो dry होती थी और उसके अबाद थर्ड जो आया था महालवारी सिस्टम आया जो अठाव से इसमें विलियम बेंटिंग लेके आया थे इसमें क्या होता था कि ये total का total जो महाल से में डिवाइड कर दिया गय प्रिसान हो जाता था तो ये तरिके से तीन सिस्टम को अपनाया गया था अब देखिए दोस्तों इसके बाद मैं बात करता हूं आपसे land reform के बात करता हूं देखिए land reform in India after independence ये तो before independence की बात थी अंगरेजियों के समय पे लेकिन जब ज्यादा हो जाती थे किसी के पास तो उसको confiscated कर दिया जाता था जमीदार से मतलब एक तरीक का मतलब होता था कि जब्त कर लिया जाता था और बाद में उस जमीन को sealing act के तहद different state में किसी particular limit पे जाकर दिया जाता था तो उसको pass कर दिया जाता था उसको seal कर दिया जाता था उसके बाद इस जमीन को जो लिमिट for private land holding of a family जो भी परिवार होता था जिसका भी जमीन होता था उसको एक तरीके से seal कर दिया जाता था अगर आपके पास एक excess amount से ज़्यादा चाहे वो जमीदारी क्यों नहों अगर उसके उपर अगर आपकी जमीन होती थी तो आपको जमीन क इसके बाद आता था आपका कि land reforms in India usually refers to redistribution of land from risk to the poor ये land reform जो आया था इसमें क्या था कि अमीरों से लेकर के गरीबों तक जो एक आडर चला आता था उसमें अगर किसी के पास अगर बहुत ज़्यादा जमीन होती थी तो उसको distribute कर दिया जाता था मतलब कि सब को खाने पीने के लिए सब के पास ब्यूस्ता हो अगरी कल्चर के लिए सब के पास ब्यूस्ता हो ये एक बहुत ही बड़ा जो था एक रिफॉर्म था जो लेंड रिफॉर्म इस आफ़न और année सब चीज़ों को एक में इंक्टिवीटियमines के बारे में था हमें ये देखते हैं कि जो प्राविक्ट्परेटिंच होती है जो एक किसी individual की होती है तो वो control तो उसके ऊपर उसका रहता है लेकिन उसकी collective responsibility और सिफ of land की जो होती थी वो उसी के हाथ में होती है तो यह एक reform आता था कि जो पहले अगर access में होता था अगर दे दिया जाता था किसी और को या आप इससे ज्यादा नहीं रख सकते हो तो इस त instances of considering land as a private property by individuals who had control over it. The practice of communities like that of troubles with collective ownership of land stand out. इसके बाद हम बात करता है कि state which implemented the land reforms in India कौन कौन इस land reform को कहा काप implement किया गया था तो देखिए चैसे पहले तो यूपी तो मिलनाडू भी हाँ मदपड़ इस इन जोगों पर जमिदारी evolution act को पास किया गया था जैसा कि मैंने अभी उपर में आपने बताया मैंने कि अगर land surplus में हो जाती थी तो जमिदारों से उसको क्या कर लिया जाता था जब्त कर लिया जाता था अग् Sóस आगरे में वच्श कर तो आप वहां पर जाकर करके इस बिडियो ँगा आपको इसको रिलेर कर पाएंगे तो देखें मैं यहाँ पर बतारा हूँ आपों कि जैसे गोलखनाथ केस में क्या हो तक कि स्रिप्रीम कोड ने बताया था कि जो जमिदारी एबुलिशन एक्ट है वो आर्डिकल 31 के एकार्डिंग, जो कि इंडिन कर्षिटिशन का आर्डिकल 31 है उसके एकार्डिंग जो यह कं आर्गोमेन्ट्स थे, जिसके एक्टि की बाद आती है कि now majority of land in India is enjoyed by minority of the landlords जैसे बहुत सारे लोग है majority में हैं इंडिया में तो वो क्या करते है और जैसे च्चक तरीका था जो करना बहुतMusic के बात देखें, इनवर्स रिलेसन्स लिएशन्टी बीत्विन land है better will be the productivity and efficiency छोटे छोटे जगों पर जैसे land है तो वहाँ पर हम काफी अच्छे से care कर सकते हैं उसकी productivity उसकी efficiency ज़्यादा होगी तो यह एक तरीके से यहाँ पर land reform होना था उसके बाद owner cultivation जो more efficient than the share cropping जो more main जो होता था person जिसका जमीन होती थी जो cultivate करता था उसकी उसमें भागेदारी ज़्यादा होती थी compared to the जो cropping करते थे या जो लोग उसमें काम करते थे तो इस तरीके से काफी rules regulation इसके तरहता थे तो main जो हमारा factor क्या होता था क्या आपको इसमें वीडियो में याद क्या करना है कि आपको एक चीज़ याद करनी है कि जो हमारा land revenue system में बिटिस रूर के पहले क्या होती थी बहुत में ज़्यादा नहीं पुछा जाएगा आपसे लेकिन यहां से है तो दोस्तों इस तरीके से हमारा वीडियो आज यहीं की समाप्त होता है अग्याफ्स ये लोग करें गतो लसप्संच प्रेइग और आपसे प्रैइड से रिकूर्पर्टहिं झाल झाल